Shahdol congress प्रत्याशी मार्को ने जमा किया नामांकन, जीतू पटवारी ने कहानी सुनाकर PM Modi पर तंज कसा। शहडोल लोकसभा सीट से कांग्रेस प्रत्याशी का नामांकन भराने पहुँचे प्रदेश कांग्रेस नेताओं ने बीजेपी के पर चौतरफा हमला किया है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने कहा कि PM Modi ने देश से छलावा किया है। जीतू पटवारी ने मंच से कहानी सुनाकर मोदी पर तंज कसा। इससे पहले जनसभा का आयोजन किया गया। इस मौके पर कांग्रेस ने रैली निकाली। जनसभा में कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी, नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार और पूर्व कैबिनेट मंत्री अरुण यादव आदि मौजूद रहे। रैली में रोड शो कर जीतू पटवारी ने जनता से कांग्रेस के लिए आशीर्वाद मांगा। जनसभा में जीतू पटवारी ने कहा कि बीजेपी सांसद ने यहाँ कोई काम नहीं किया। जीतू पटवारी ने मंच में एक छोटी कहानी सुनाई। एक बिल्ली ने चार बच्चे को जन्म दिया। चारों बच्चे जन्म लेते ही मोदी मोदी के नारे लगाने लगे। ग्रामीण ने सरपंच को बताया, सरपंच ने विधायक को बताया, विधायक ने क्षेत्रीय सांसद को बताया। जैसे ही क्षेत्रीय सांसद, विधायक, सरपंच सहित गाँव में पहुँचे तो बिल्ली के बच्चे ने मोदी के खिलाफ नारे लगाए। सांसद ने कहा कि मुझे तो ये कहा गया था कि मोदी जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं, लेकिन ये तो विरोध में नारे लग रहे हैं। इस पर गाँव के सरपंच ने कहा कि जब तक बिल्ली के बच्चों की आँखें बंद थीं तो जिंदाबाद के नारे लग रहे थे, आँखें खुली तो मुर्दाबाद के नारे लगाने शुरू हो गए। ईडी व सीबीआई के जरिए विपक्षी नेताओं की गिरफ्तारी। जीतू पटवारी ने कहा 2014 लोकसभा चुनाव में मोदी ने कहा था कि बहुत हुई महँगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। स्विस बैंक में भारतीयों के काले धन की लिस्ट का भी इस दौरान गाना गाया, जिसमें कांग्रेस के कई नेताओं का पैसा, वो लिस्ट नहीं आई। वर्तमान में ईडी और सीबीआई के छापे में 50 नेताओं के ऊपर कार्रवाई। न्यू इंडिया के बहाने देश में कैसा कब्जा किया जाए, केजरीवाल को अंदर कर दिया। मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री का चयन पर्ची से हुआ। प्रदेश के कोई बॉर्डर ऐसा नहीं जहाँ करप्शन नहीं। मोहन यादव कहते हैं सबसे माल लूँगा, बिना माल लिए नियुक्ति नहीं करूँगा। हिमाद्री सिंह ने कहा। हिमाद्री सिंह यहाँ की सांसद है। पिछले पाँच साल में हिमाद्री किसके किसके गाँव आई हैं? संसद में पाँच साल में एक बार भी सदन में खड़े होकर बोलते देखा हो तो बताएँ।